जय हिंद फ्रेंड्स, आज मैं आप सबका GENERAL STUDY PART 10 OBJECTIVE TYPE QUESTION में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके बीच में फिर एक बार ANCIENT INDIAN HISTORY से संबंधित क्वेश्चन को लेकर आया हूं। चलिए देखते हैं कि इसमें किस टाइप के क्वेश्चन हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ या पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था। जो हड़प्पा कालीन स्थल था रोपड़ था वह था सतलज नदी के किनारे स्थित था। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है, जिसका पहला ऑप्शन है अपने नगर नियोजन के लिए, दूसरा ऑप्शन है मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा के लिए, तीसरा ऑप्शन है अपने कृषि कार्य संबंधी कार्यों के लिए, या चौथा ऑप्शन है अपने उद्योग के लिए। तो जो दोस्तों जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है, क्योंकि इस समय तक जो नगर थे वो पक्के ईंटों के बनने लगे थे तथा वो एक सुव्यवस्थित रूप में थे तथा इधर उधर बिखरे हुए नहीं थे तथा कॉलोनियों जैसे दिखाई पड़ते थे। अगला क्वेश्चन है कि सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। इसमें है कि सूची एक में स्थल है तथा सूची दो में जो है वो नदी का नाम है। चलिए ये देखते हैं कि इसमें क्या है। सूची एक में हड़प्पा है। हड़प्पा जो था वह रावी नदी के किनारे था और मोहनजोदड़ो जो था वो सिंधु नदी के किनारे था। लोथल जो था वो भोगवा नदी के किनारे था। जो कालीबंगा था वो, वो घग्गर नदी के किनारे था। तो इस प्रकार जो ऑप्शन ए है वह सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है कि hadappa sabhyata के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है। तो दोस्तों हल से जो जोते गए खेत का साक्ष्य जो मिला है वो कालीबंगा से मिला है, जहाँ पे जो लाख की चूड़ियाँ जो है वो भी कालीबंगा में ही प्रसिद्ध थी, वहीं से मिली थी। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण कालीबंगा नामक स्थान से मिला है। अगला क्वेश्चन है मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो जो है वह सिंध में स्थित है। अगला क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार कहाँ पाया गया है? तो दोस्तों जो बृहत स्नानागार है वह मोहनजोदड़ो में पाया गया है तथा इस स्नानागार का उपयोग संभवतः किसी प्रमुख तीर्थ या प्रमुख दिन या प्रमुख दिवस पे यहाँ पे बहुत से लोगों की भीड़ इकट्ठा होती थी तथा इस बृहत स्नानागार में स्नान करते थे। जैसा कि आज कि जैसे देव दीपावली हो गया, वहाँ पे जाके गंगा के किनारे सब लोग स्नान करते हैं, उसी तरह यहाँ पर भी ऐसा माना जाता है कि मोहनजोदड़ो में जो बृहत स्नानागार था उसका उपयोग किसी विशेष पर्व के लिए किया जाता था। अगला क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो दोस्तों आदि शिव जो है उनका सिंधु सभ्यता के मुद्रा में मिलता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो दोस्तों जो लोथल है वह स्थल गुजरात में था, जो कि एक प्रमुख बंदरगाह भी था।
अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो जो था वह मृतकों का टीला माउंट ऑफ डेड के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से है, बहुत से जैसे कंकाल तंत्र मिले हैं, इसलिए इसको मोहनजोदड़ो, इसको मृतकों का टीला माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, hadappa sabhyata का प्रचलित नाम क्या है? तो hadappa sabhyata का प्रचलित नाम है वह सिंधु घाटी की सभ्यता है, क्योंकि यह सिंधु नदी के किनारे अवस्थित है। अगला क्वेश्चन है, hadappa sabhyata के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो जो संपूर्ण क्षेत्र का आकार है वह त्रिभुजाकार का था, इस प्रकार त्रिभुजाकार का था। अगला क्वेश्चन है कि सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? तो दोस्तों जो बैल था उसका सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर सर्वाधिक उत्कीर्णन है, क्योंकि जो बैल से ही लोग खेतों खेती करते थे तथा खेतों की जुताई करते थे, तब बैल के द्वारा ही लोग पानी के जैसे पानी निकालते थे नदियों तथा कुओं से। इस प्रकार वहां पर बैल का ही बहुत अधिक महत्व था। अगला क्वेश्चन है कि भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था। तो भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था वो हड़प्पा था। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। तो चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं वह हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो लोग लोहे से परिचित नहीं थे, बाकी वो सब नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, तब मातृ देवी की उपासना की जाती थी। ये जो तीनों ऑप्शन है ये तीनों सिंधु सभ्यता के बारे में तथा उसकी विशेष विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन है कि सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। तथा सूची सूची में ये है कि सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा जो माडा है जम्मू तक है, तो जो सिंधु सभ्यता की दक्षिणी सीमा जो है वह दैमाबाद अर्थात महाराष्ट्र तक है। सिंधु सभ्यता की पूर्वी सीमा जो है वो आलमगीर तक है, आलमगीर अर्थात उत्तर प्रदेश में जो है वहां तक है। तथा सिंधु सभ्यता की पश्चिमी सीमा जो है वो सुतकांडेर अर्थात बलूचिस्तान तक है। इसका ऑप्शन जो है ऑप्शन ए जो है वो सही ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है कि मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो जो मांडा है वह चेनाब नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो सिंधु सभ्यता का जो लोथल नामक स्थान है जो कि गुजरात में है वह भारत में स्थित है। बाकी जो मोहनजोदड़ो हड़प्पा है यह पाकिस्तान के क्षेत्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सिंध का नखलिस्तान अर्थात बाग hadappa sabhyata के किस पुरास्थल को कहा गया है? जो मोहनजोदड़ो है उसको सिंधु का बाग या नखलिस्तान कहा गया है। तो दोस्तों सिंधु सभ्यता से संबंधित इतने ही क्वेश्चन थे इसमें। चल फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर, सब्सक्राइब तथा लाइक जरूर कीजिएगा। यदि इंपॉर्टेंट हो तो अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।